Hello guys, welcome to my channel. तो आज मैं India ka famous snacks लेके आ रही हूँ आपके सामने। तो आज हम बनाएँगे समोसे। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो मैंने पहले एक कढ़ाई को गरम किया है और उसमें थोड़ा सा कुकिंग ऑयल डाला है और अभी मैंने थोड़ा सा डाला जीरा और अब इसमें थोड़ा सा डालूँगी अजवाइन। अब इन दोनों को थोड़ा हम चटकने देंगे और उसके बाद मैंने पेस्ट रेडी किया है लहसुन, मिर्चा, अदरक का, वो डालूँगी और थोड़ा सा मैंने डाला हींग। तो आपको इसमें जीरा, अजवाइन और हींग का तड़का देना है और ये लहसुन, मिर्चा और अदरक का पेस्ट है, ग्रीन चिली है, गार्लिक है और जिंजर है। इसका मैंने पेस्ट तैयार किया है, रफली चॉप्ड है ये। तो इसको हल्का सा गोल्डन सा ब्राउन होने दूँगी मैं। और मैं इसे थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ क्योंकि मेरे यहाँ कुछ गेस्ट आने वाले हैं, इसलिए आप इसकी क्वांटिटी अपने आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं according to your family members. तो अब मैंने आलू बॉईल करके मैश कर लिया है और थोड़ी सी मैं ग्रीन पीस यूज़ कर रही हूँ क्योंकि ठंड के दिन है, ठंड में मटर से समोसे बनाइए तो बहुत अच्छा लगता है। और अगर आप मटर नहीं खाना चाहते हैं, ग्रीन पीस नहीं खाना चाहते हैं तो आप इसमें मूंगफली ऐड कर सकते हैं। पर मूंगफली को पहले रोस्ट करके और उसके छिलकों को हटा लीजिएगा, उसके बाद मूंगफली इसमें डालिएगा। तो मैं थोड़ा सा इसको पकने दूँगी, इसको थोड़ी देर ढक दूँगी और इसको थोड़ा सा पकने दूँगी मटर को। तो अब देखिए मटर पक चुकी है, दो से तीन मिनट में आराम से मटर पक जाती है। तो ये मटर अब पक चुकी है अच्छी से। तो अब मैं इसमें जो मैंने आलू बॉईल करके मैश कर लिए अच्छे से, मैं उनको ऐड करूँगी। क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं आलू की, मटर की। और मटर की जगह आप मूंगफली का भी यूज़ कर सकते हैं, उससे बने समोसे भी बहुत टेस्टी लगते हैं। जब सीजनल मटर नहीं होती हैं, नहीं आ रही होती हैं, तो मैं फ्रोज़न मटर तो मैं यूज़ नहीं करती हूँ इसमें, तो मैं मूंगफली यूज़ करती हूँ। मटर के सीज़न ना हो तो मैं मूंगफली यूज़ करती हूँ। अब इसको मैं अच्छे से मैश कर लूँगी, बहुत अच्छे से हमें इसको मैश कर लेना है ताकि नीचे जो मेरी मटर और ये जिंजर गार्लिक पेस्ट वगैरह है ये नीचे जले नहीं। इसको अच्छे से मैश करने के बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे।
तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ गरम मसाला। One and half table spoon enough है। आप मसाले की क्वांटिटी भी अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। <clears throat> आपको अगर मसाले बहुत तीखे और स्पाइसी ज़्यादा चाहिए तो आप अपने अकॉर्डिंग यूज़ करिए। और थोड़ा सा रेड चिली पाउडर। मैंने ग्रीन चिली भी डाली हुई है, इसलिए मैं रेड चिली पाउडर थोड़ा कम यूज़ कर रही हूँ। धनिया powder, one and half table spoon धनिया पाउडर इनफ है। और अब मैं इसमें थोड़ा सा डालूँगी आमचूर पाउडर। अगर आपके पास आमचूर नहीं है तो आप इसमें हाफ़ लेमन भी यूज़ कर सकते हैं। मेरे घर में समोसे सबको इतने पसंद हैं कि सब आके चेक करते रहते हैं अच्छा कि क्या प्रोसेस कहाँ तक पहुँचा, कितनी जल्दी बन के मिल जाए बस। <laughs> तो मैंने देखिए इन सबको अच्छे से मैश कर लिया है और अब मैं इसमें नमक ऐड करूँगी और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही ऐड करिए। नमक थोड़ा इतना ही ऐड करना है क्योंकि जो अब हम आगे डो तैयार करेंगे, उस डो में भी हम नमक ऐड करेंगे थोड़ा सा तो <clears throat> उसी के अकॉर्डिंग ही आप नमक ऐड करिए। और मैं इसमें थोड़ा सा मिर्च के अचार का मसाला डाल रही हूँ। अगर आपके पास मिर्च का अचार ना हो तो आम, आप आम के अचार का मसाला भी डाल सकते हैं, वो भी बहुत टेस्टी लगता है इसमें। और ये अचार का जो मसाला होता है, इसका टेस्ट एक बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है, बहुत ही अच्छा टेस्ट लगता है। कुछ अच्छा सा खट्टापन सा और थोड़ा सा अच्छा सा टेस्ट आता है, इसलिए मैं इसको डाल रही हूँ। अगर आपके पास अचार ना हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। हमें इसको अच्छे से मैश करते हुए, ताकि हमारे मसाले बहुत अच्छे से इसमें ऐड हो जाएँ, भुन जाएँ और हमारा जो आलू है वो भी अच्छे से भुन जाए, बिल्कुल अच्छे से मैश हो जाए सारी चीज़ें इसमें। ऐसे हमें इसको अच्छे से मैश करना है और आलू के पीसेस से ना रहें, इस तरीके से हमें इसको करना है। तो देखिए अब ये रेडी हो चुका है और अब मैं इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी। ऐसे ही आपको ठंडा होने के लिए इसको छोड़ देना है। और इसमें मैं धनिया ऐड कर रही हूँ, कोरिएंडर लीव्स। अगर आप धनिया पसंद करते हैं तो डालिए, अदरवाइज़ आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो धनिया डाल के मैं इसको अच्छे से मैश कर लूँगी। और इसको अच्छे से मैश करने के बाद हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे।
सारी चीज़ों को आपको डालने के लिए, के बाद बहुत अच्छे से मिक्स करते जाना है, ताकि इसमें बिल्कुल भी कहीं मसाले एक जगह इकट्ठे ना रहें। तो अब मैं इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देती हूँ। अब मैं तैयार कर रही हूँ डो। तो उसके लिए मैं लूँगी दो कप मैदा। दो कटोरी मैंने यहाँ मैदा लिया है और मैदे की क्वांटिटी भी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं according to your family members. आपके घर में जितने लोग हैं उसके हिसाब से आप मैदा कम या ज़्यादा ले सकते हैं। तो मुझे थोड़ा सा ज़्यादा बनाना है आज समोसे, तो मैंने दो कप कटोरी, दो कटोरी मैंने मैदा लिया है और इसमें मैं थोड़ा सॉल्ट ऐड कर रही हूँ। सॉल्ट हमने मसाले में भी ऐड किया है, उसी के अकॉर्डिंग ही सॉल्ट आपको ऐड करना है। और थोड़ा सा अजवाइन, कैरम सीड्स। अब इसको, और इसमें मैं मोयन के लिए थोड़ा सा कुकिंग ऑयल यूज़ कर रही हूँ। और आप अब इसमें कुकिंग ऑयल अगर ना यूज़ करना चाहें तो आप इसमें देसी घी का भी यूज़ कर सकते हैं। देसी घी से भी मोयन बहुत अच्छा पड़ता है। तो अब मैं इसको, अभी इसमें पानी नहीं हमें ऐड करना है, इसको हम थोड़ा थोड़ा बस मैश करते रह जाएँगे, मिक्स करना है। अभी हमें अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है ताकि हमारे जो आटा है, मैदा है, उसमें मोयन बहुत अच्छे से बिल्कुल मिक्स हो जाए। मोयन और नमक वगैरह इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। और इस तरीके से हमें अभी मैं चेक करके भी दिखाऊंगी आपको कि आ, कैसे पता लगता है कि मोयन अच्छा है या नहीं अच्छा पड़ा है, हमारे समोसे क्रिस्पी होंगे या नहीं होंगे। इसमें मोयन आपको अच्छा देना है, अगर मोयन आप अच्छा देते हैं तो समोसे बहुत क्रिस्पी बनेंगे। तो इस तरीके से आपको दोनों हाथ से इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और देखिए ये मुट्ठी बंध रही है, मतलब ये जो है हाथ में अच्छे से बंध जा रहा है मैदा बिना पानी के, तो मीन्स हमारा मोयन बहुत अच्छा पड़ा है। मोयन बहुत अच्छा है और हमारे समोसे बहुत क्रिस्पी होने वाले हैं। अब मैं इसको दो मिनट के लिए ढक के, दो से तीन मिनट के लिए ढक के छोड़ दूँगी। दो से तीन मिनट हो चुके हैं। उसके बाद मैं अब इसमें पानी ऐड कर के इसको अच्छे से नीट करूँगी, डो बनाऊँगी। और डो हमें बहुत सॉफ्ट नहीं बनाना है, बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है, हमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते करते इस डो को रेडी करना है। और एक रफली डो हमें तैयार करना है, हमें बहुत सॉफ्ट रोटी वाला डो अभी नहीं तैयार करना है। तो देखिए मैंने एक रफली डो रेडी कर लिया है, ये देखिए बहुत सॉफ्ट नहीं है।
अब मैं इसको थोड़ी देर के लिए, कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए मैं इसको ढक के रखूँगी, उसके बाद ही मैं समोसे रेडी करूँगी। 10 से 15 मिनट अब हो चुके हैं और अब देखिए मैं समोसे रेडी करने जा रही हूँ। आप रोलिंग बोर्ड पे इस तरीके से एक रोटी जैसा मतलब बेल लीजिए। बहुत मोटा आपको नहीं बेलना है, बहुत पतला नहीं बेलना है। और ये मैंने एक कप कटोरी, एक कटोरी में मैंने पानी लिया है थोड़ा सा गुनगुना, और उसमें मैंने डाला है एक चम्मच मैदा और इसका मैंने घोल बनाया है। इसी पेस्ट को मैं समोसे के ऊपर लगा रही हूँ, समोसे को लॉक करने के लिए, चिपकाने के लिए, ताकि हमारे आलू जो है वो बाहर ना आए। तो देखिए अब हमारे समोसे का कोन रेडी हो चुका है। अब इसमें मैं जो फिलिंग मैंने रेडी की है वो इसको मैं फिल कर रही हूँ। एक कटोरी पानी लेके और उसमें आपको एक चम्मच मैदा घोल देना है अच्छे से, ऐसा लिक्विड जैसा रेडी कर लेना है समोसों को बंद करने के लिए। ये दे, इस तरीके से इसको हमें यूज़ करना है इस लिक्विड को। और अब हमारे समोसे रेडी है। इसी तरीके से आपको सारे समोसे रेडी कर लेने हैं और उसको हाई मीडियम फ्लेम पे आपको सेकना है। और पहले तो बिल्कुल तेल को एकदम गर्म हो जाने दीजिए, बहुत हीट हो जाएगा, उसके बाद आप समोसों को डिप कर दीजिए उसमें और फ्लेम को बिल्कुल सिम कर दीजिए। तो देखिए मेरे समोसे ये रेडी हो गए हैं और ये मैंने सर्व भी कर लिए हैं। मैं छानने का प्रोसेस आपके सामने शेयर नहीं कर पाई, थोड़ा सा मैं, मुझे जल्दी में थी इसलिए। तो thanks for watching, please like, share and subscribe my channel.